दोस्तों, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन के बटन पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें, जिससे हमारे चैनल से जुड़ी हुई ऑल अपडेट्स आपको तुरंत प्राप्त हो सके। चलिए दोस्तों, क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर एक, राजस्थान का कौन सा समाज वीर बिग्गाजी को कुल देवता मानता है? वीर बिग्गाजी को जाखड़ समाज अपना कुल देवता मानता है। अगला क्वेश्चन है, करौली के यदुवंशी राजवंश की कुल देवी का नाम बताइए। करौली के यदुवंशी राजवंश की कुलदेवी केला देवी है। किस लोक देवी के मंदिर में मदिरा और जल का चरणामृत भक्तों की इच्छा अनुसार दिया जाता है? इस शिला देवी के मंदिर पर में मदिरा और जल का चरणामृत भक्तों की इच्छा अनुसार दिया जाता है। करणी माता मंदिर में सफेद चूहों को क्या कहते हैं? करणी माता मंदिर में सफेद चूहों को काबा कहते हैं। किस लोक देवी की तांती बांधने से बीमार व्यक्ति ठीक हो जाता है? बड़ली माता की तांती बांधने से बीमार व्यक्ति ठीक हो जाता है। लटियाल माता जी का मंदिर कहाँ स्थित है? लटियाल माता जी का मंदिर फलौदी में स्थित है। अगला क्वेश्चन, चारण देवियों की स्तुति को क्या कहते हैं? चारण देवियों की स्तुति को सर्जा कहते हैं। राजस्थान में बिस्सा जाति की कुलदेवी किसे माना जाता है? राजस्थान में बिस्सा जाति की कुलदेवी आशापुरा देवी को माना जाता है। राजस्थान में किस जाति को भगवान मत्स्य अवतार का वंशज माना जाता है? मीणा जाति को भगवान मत्स्य अवतार का वंशज माना जाता है। रानी सती का वास्तविक नाम नारायणी बाई था। अगला क्वेश्चन है, मूठ मारण का तांत्रिक प्रयोग की झपट में आए व्यक्ति को मौत के मुंह से मुंह है, यहाँ पर मुंह है, से कौन सी लोक देवी बचाती है? मूठ और मारण का तांत्रिक प्रयोग की झपट में आए व्यक्ति को मौत के मुंह से बधाना माता बचाती है।
सकराई माता को और किस नाम से जाना जाता है? सकराई माता को शाकंभरी के नाम से भी जाना जाता है। किस जाति के लोग करणी माता में सफेद चूहों को अपना पूर्वज मानते हैं? चारण जाति के लोग करणी माता में सफेद चूहों को अपना पूर्वज मानते हैं। अगला क्वेश्चन है, भाला लिए अश्वारोही किस लोक देवता का प्रतीक चिन्ह है? भाला लिए अश्वारोही पाबूजी का प्रतीक चिन्ह है। राजसमंद झील की पाल पर किस देवी का मंदिर है? राजसमंद की झील की पाल पर घेवर माता का मंदिर है। बाबा रामदेव का जन्म कहाँ हुआ था? बाबा रामदेव का जन्म उडकाश्मीर या अडुकाश्मीर में हुआ था। बाबा रामदेव की माता का नाम मैणा देवी था। बाबा रामदेव ने रुणिचा में कौन सा पंथ शुरू किया? बाबा रामदेव ने रुणिचा में कामड़िया पंथ शुरू किया। बाबा रामदेव को मुसलमान अवतार मानते हैं। बाबा रामदेव को मुसलमान रामसा पीर का अवतार मानते हैं। छोटा रामदेवरा किस राज्य में स्थित है? छोटा रामदेवरा गुजरात में स्थित है। रामदेव जी के मेले में आकर्षण का केंद्र है। रामदेव जी के मेले में प्रमुख आकर्षण आकर्षण का केंद्र तेरहताली नृत्य है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान का रुणिचा मेला संतुष्ट समाज के लिए किस प्रकार की प्रेरणा देता है? राजस्थान का रुणिचा मेला या रामदेव जी का मेला सांप्रदायिक सद्भाव का प्रतीक है। अगला क्वेश्चन है, मारवाड़ के पंचवीरों में किसका नाम लिया जाता है? मारवाड़ के पंचवीरों में गोगा जी का नाम लिया जाता है।
प्रसिद्ध लोक देवता गोगा जी का जन्म कब हुआ था? प्रसिद्ध लोक देवता गोगा जी का जन्म एक हजार तीन ईस्वी में हुआ था। गोगा जी का माता का नाम क्या था? गोगा जी की माता का नाम बाछल था। गोगा जी के घोड़े का रंग नीला था। नागवंशीय जाट परिवार में किनका जन्म हुआ था? नागवंशीय जाट परिवार में तेजाजी का जन्म हुआ था। श्री देवनारायण जी को गुर्जर जाति के लोग किसका अवतार मानते हैं? श्री देवनारायण जी को गुर्जर जाति के लोग विष्णु का अवतार मानते हैं। काला और बाला व कृषि कार्यों का उपकारक देवता किसे माना जाता है? काला और बाला व कृषि कार्यों का उपकारक देवता तेजाजी को माना जाता है। अगला क्वेश्चन है, तेजाजी के पुजारी को क्या कहते हैं? तेजाजी के पुजारी को घोड़ला कहते हैं, घोड़ेला या घोड़ला कहते हैं। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में ऊंट बीमार होने पर किस लोक देवता की पूजा की जाती है? ऊंट बीमार होने पर किस लोक देवता की पूजा की जाती है? राजस्थान में ऊंट बीमार होने पर पाबूजी की पूजा की जाती है। वीरवर कल्लाजी के गुरु का नाम बताइए। वीरवर कल्लाजी के गुरु का नाम भैरवनाथ था। चार हाथों वाले लोक देवता के रूप में ख्याति किसकी हुई? चार हाथों वाले लोक देवता के रूप में ख्याति कल्लाजी की हुई। शकुन शास्त्र के ज्ञाता किस लोक देवता को माना जाता है? शकुन शास्त्र का ज्ञाता हड़बू जी को माना जाता है। भूरिया बाबा गौतमेश्वर को किस जाति का इष्ट देव माना जाता है? भूरिया बाबा गौतमेश्वर को मीणा जाति का इष्ट देव माना जाता है।